हलो फ्रेंड्स, चै मादारी कैसे हैं आप सथ? तुम कहां छुपे भगवन हो, मदु सूधन हो, मोहन हो, कहां धुंडू रमा रमन हो, मेरे प्यारे बन मोहन हो ना मिले तुम दुवारिका नगरी, ना विरच की गलियों में, ना मिले तुम छीर सागर, ना गोपिन की गागर में हो सावरी सूरत वाले एक बार दिखा दे जाकी, और ढूड़ता तुमें यी जग मोहन, क्यों तुमको इसकी खबर नहीं, मेरे रिदय कुंज में आ जाओ एक बार प्रभु बस जाओ, और प्रेम सुधा बढ़सा जाओ, मेरे प्यारे मनमोहन हो, जन्माष्टमी का उत्सव है, और कनहिया को मनाना है, पूरा देश कृष्ण जन्माष्टमी के रंग में रंगा हुआ है जहां देखो जिदर देखो जन्माष्टमी की धूम दिखाई दे रही है, और कुरोना महामारी के बीच श्रीकृष्ण जन्म उत्सव की धूम है, मंदिरों में श्रधालूओं के प्रवेश पर प्रतिबंद है मत्रा में ये पहला मौका है जब भग्द जन्माष्टमी पर श्रीकृष्ण भगवान के दर्शन नहीं कर रहे हैं और उनकी जनम स्थली मत्रा उनके गाउं नंद गाउं में भी रात के समय धूम धाम से पर्व को मनाया गया स्रीकृष्ण जन्माष्टमी का विशेश संयोग है और 27 साल बाद ऐसा मौका है जब स्रीकृष्ण जन्माष्टमी पर बुद अष्टमी और सरवार्थ सिती योग बना है यानि 1993 के बाद ये पहली बार है जब श्री कृष्ण जन्माश्टमी बुद्वार और सरवार्त सिती योग में बनाई गई है बहुत ही खास है और 12 बचे तक मंदिरों में आज पर्व मनाया जाएगा आर्ती की जाएगी नाना परकार के भूग लगाए जाएगे और बहुत ही खास रात है बहुत सारे उपाई इस रात में करने से क्योंकि ये तांतरिक रात्री मानी जाती है बहुत कारगर होते हैं और खास कर आज की रात तीन राशी वालों के लिए बहुत ही विशेश है तुला राशी, मकर राशी और मीन राशी तुला राशी वालों के लिए जो योग बन रहा है बहुत ही लाबकारी है आर्थिक मोर्चे पर फाइदा होता दिखाई दे रहा है चिंताई दूर होगी रुका हुआ धन मिल सकता है और काना को माखन का भोग लगाए साथ ही दही से उन्हें स्नान कराए ये आपके लिए प्रमोशन के रास्ते खुलेंगे जो मीन राशी वाले उनके व्यापार में सफलता मिलते दिखाई दे रही है सभी परेशानिया आपकी इस कृष्ण जन्माष्ठमी पर दूर होने वाली है दूद से स्नान कराए बर्फी का भोग लगाए काना को और केसर जरूर मिलाए इन इंग राशी वालों के मिथन राशी वालों के भी सभी चाई सरूर पुर्ण होगी मेश राशी वालों के भी रुकेवे काम अब पुर्ण होने लगेंगे कृष्ण जन्माष्ठमी पर कुछ खास बाते हैं रात के समय आपको ध्यान रखना है धन धान से घर भरा रहता है इ प्रतिमा के पास आज की रात अभी शेक करने के बाद रखें और फिर शिक्रिश्न भगवान और माता लक्षमी का पूजन एक साथ करें पूजा करने के बाद कौडियों को पीली पोटली में अपनी तिजोरी में बान के रख ले इससे माता लक्षमी की कृपा आप पर सदा बनी रहेगी आपके धन में व्रिद्दे होगी इस दिन कृष्न जटमाष्टमी की शाम आपको तुलसी पूजन जरूर करना चाहिए तुलसी की पौदे पर आप चाहें तो लाल चुनरी आदी उड़ा सकते हैं नहीं तो कम से कम वहाँ खड़े होकर थोड़ी देर ओम नमो भगवते वासुदेवाए आप जब कीजिए दो बार पूरी माला का जब कर सके तो बहुत अच्छा नहीं तो ऐसे ही जितनी बार इच्छाओ बोलिए और एक दीपक वहाँ ज़रूर लगाना चाहिए इससे आपकी आर्थिक परिशानिया दूर होगी घर में समरिध्य आएगी इस दिन दान का विशेश महत्व माना जाता है कृष्ण अष्टिमी का उख्वास जो भी मनुष्य करता है आपको थोड़ा सा दान धरम जरूर करना चाहिए गरीबों को फल अनाज ये आप दान कीजिए किसी धार्मिक जगह पर किसी मंदिर में किसी मठ में जा करके किसी अनाथ अश्रम में जा करके आप गरीबों को अपने सामर्थ के अनुसार दे सकते हैं भगवान श्री कृष्ण को माखन मिश्री का भोग अतीप्रिया है ध्वापरम युग में भगवान श्री कृष्ण बालि अवस्था में माखन मिश्री चुराकर अपने स shows खाते थे इसीवज़ा से उनको हम माखन चोर भी कहते हैं और तंत्रशास्तर में जीवन में सुक्समृदे की प्रापती के लिए आपको मिश्री का उपाई बहुत ही फाइदे मन्द होता है क्योंकि मिश्री ना सिर्फ आपकी आर्थिक स्थीती को मजबूत करती है बल कि आरोग्ये के लिए भी बहुत बहुत लातायक होती है मिश्री में बहुत सारे औश्यतिय गुण होते हैं और जो मैं उपाई आज आपको बता रही हूँ इनको आजमा कर आप अपनी किस्मत चमका सकते हैं घर में सुक समरिद्धी के लिए इस दिन भगवान स्री कृष्ण को माखन मिश्री सरूर अर्पित कीजिए और माखन का भोग तो ऐसे भी उत्तम होता है और साथ ही साथ उसके उपर थोड़ा साथ तुलसी और मिश्री आपको सरूर रखना जाएए इससे भगवान स्री कृष्ण का आशिरवाद आपकी उपर बना रहेगा और घर में सुक शान्ती का बास होगा अगर आपको मनपसंद जॉब मिलने में समस्या रही है चाए वो सरकारी हो, प्राइवेट हो या फिर आपके काम धंदे में बरकत नहीं हो रही है या फिर कोई काम आपका नहीं बनता है बनते-बनते काम बिगर जाता है तो आज की रात आपको थोड़ा सा कपूर और मिश्री लेना है और दोनों को एक साथ आपको सारी पूजन करने के बाद जब आरती करेंगे तो उसमें आपको डाल के चला देना है ऐसा करने से ये बहुत ही चमतकारी माना जाते कहा जाता है समस्याई इससे खत्म होती है, तरक्की के रास्ते खुलते हैं और जिन घरों में अकसर कलह होती है, लड़ाई झगड़े का महौल रहता है, परिवार के सदस्यों की आपस में नहीं बनती, उन्हें तो आज की राद आरती के बाद ये जरूर करना चाहिए। प्रतेक कोने में एक एक घी में भिगोकर कपूर जलाईए और उसमें एक मिश्री का टुकड़ा आप डाल दीजे। इससे वातावरन सकरात्मक बना रहेगा। आपको बता दू एक बात का आपको ध्यान लखना चाहिए कि जो लोग भी इस बार जन्माश्टमी कुछ लोगोंने पहले दिन मना लिये वो लोग भी ये उपाय आज की रात कर सकते हैं क्योंकि इस बार जन्माश्टमी दो दिन मनी है। आपको बता दू अगर आप किसी न किसी कारण से परेशान है। जिसके भी जीवन में समस्याई अधिकारी आप चाहें तो हर किसी के अलग-अलग रख सकते हैं। जात्र में आप मिश्री डाल करके जल रख करके सिर्हाने रख करके सो जाएं। और सुबह उस जल को आप तुलसी के पौधे में चढ़ा दीजे ध्यानर के तुलसी के पौधे में चढ़ाना है। इनकेस आपके पास सुबहाल तुलसी नहीं है तो कोई भी सात्विक पौधे में आप इसे डाल सकते हैं। आप देखेंगे दीरे दीरे आपकी परेशानिया आपके जीवन से दूर होने लगेगी। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था स्रीकृष्ण जन्माष्ट मी है और इस दिन भगवान स्रीकृष्ण की पूझा करते समय। आपकी जो फैमिली है उनको आप बाट के दे सकते हैं। और लॉंग भी आप चाहे तो चाय आदी में यूज करके सिर्फ सिक्के को बान करके रख सकते हैं। और नई तो आप तीनों चीजों को भी बांद के आप अपने धन के स्थान पे या लॉकर में इसे रख लीजे। ऐसा करने से माना जाता है माता लक्षमी की कृपाब तो बरस्ती ही है साथ ही साथ कनहिया आपके घर की हमेशा रक्षा करते हैं। दोस्तों जन्माश्टमी के पहले अभी भी राख ही गई है और सभी को भूलना नहीं चाहिए कि भगवान स्रीक कृष्ण और उनके बड़े भाई बलराम को आज के दिन राख ही जरूर बाननी चाहिए। इसके बाद उनको मिश्री का एक टुकड़ा जरूर खिलाएं और उनसे प्रार्थना करें कि जैसे सदा उन्होंने द्रौपदी की लाज रखी है वैसे ही आपकी भी लाज सदा बना के रखें। इससे भगवान स्रीक कृष्ण की कृपा आपके जीवन परविशेश रूप से बनी रहेगी। दोस्तों मोरपंक की बात तो छोड़ी नहीं सकते मोरपंक बहुत ही प्रिया है कनहिया को इसलिए आज के दिन मोरपंक जरूर अर्पित करें पारिजात के फूल अर्पित करें ये माता लक्ष्मी को भी चढ़ाने चाहिए आपको लास वीडियो में भी मै कहते हैं कि जिस रात कानहा का जन्म हुआ उस रात नंद गाउं की गोपियों ने सपने में देखा कि कानहा माखन मिश्री मांग रहे हैं इसलिए कहते हैं कि नंद लाल को माखन इतना प्रिय है मिश्री इतनी प्रिय है कि वो बच्पन से ही गोपियों की मट्कियों से माखन चुरा कर खाया करते थे तो अपने भोग में आज की रात माखन मिश्री जरूर शामिल करें थोड़ा सा तुलसी पत्र उस पे जरूर डाले और मिश्री के कुछ दाने आपको चीटियों को आज या कल की सुबे जब आप वरत्पा पारण करेंगे तो आपको सरूर खिलाना चा या मिश्री जरूर खिलाना जाएगे ठेक केर फ्रेंस लब यू ओल जह माता दी भंब भूले नाद की सब्सक्राइब कर के रखे ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं पनेक्ट रह सके लव यू फ्रेंस टेक केर जह माता दी भंब भूले नाद की